हे माय डियर फ्रेंड्स आज हम सीखेंगे हाई पोनी एंड उसके साथ वेव्स। नीचे मैंने थोड़े से हेयर छोड़े और चार पोनीटेल बाँध ली। टॉप की पोनीटेल के नीचे छोटा डोनट का टुकड़ा रखा ताकि वो थोड़ा हाई लगे। मैंने ट्विस्ट करते हुए सारे जो सेक्शंस हैं उनको मैंने कर्ल किया है। कर्लिंग रॉड जो है मैंने 16 नंबर की ली है, आप 19 या 22 भी ले सकते हैं। जितना बड़ा होगा उतना बड़ा साइज़ रहेगा। अभी मैं एक्सप्लेन करूँगी आपको कि मैं किस तरह से करते हुए जा रही हूँ। मैंने पतले पतले सेक्शन लिए, उनको पिंच करते हुए पकड़ा, यानी कि चिमटी में पकड़ा और मैंने उसको ट्विस्ट करते हुए रॉड पे घुमाया। 10 टू 15 सेकेंड्स के बाद में उनको छोड़ा, फिर मैंने हल्का सा पुल करके उसको स्प्रेड कर लिया। आप ध्यान से देखो, ट्विस्ट करते हुए मैं रॉड के ऊपर घुमाते जा रही हूँ। उसको मैंने 10 टू 15 सेकेंड्स होल्ड किया है एंड उसके बाद में मैं उसको छोड़ देती हूँ। मैंने ऐसे हल्के से पुल किया और उसको स्प्रेड किया। स्प्रेड करते ही बिल्कुल आप तुरंत से हार्ड स्प्रे कर दीजिए। अभी जैसे आपने देखा था कि चार पोनी टेल्स थे पतले पतले, तो हर पोनीटेल के सेक्शन में हम लेफ़्ट टू राइट या राइट टू लेफ़्ट जैसे भी जा रहे हैं, हम पतले पतले सेक्शंस कम से कम चार से पाँच सेक्शन में हर पोनीटेल को कवर करेंगे। पतले पतले होंगे, अगर उनके हेयर बहुत पतले हैं तो आप चार में कंप्लीट कर लीजिए, थिक होंगे तो आप पाँच में कंप्लीट कर लीजिए। बहुत ज़्यादा मोटा सेक्शन भी मत लेना पिंच करने के लिए और बहुत पतला भी मत लेना, तो स्प्रेड नहीं कर पाओगे। जैसे स्प्रेड करोगे हार्ड स्प्रे करना कंपलसरी है, उससे क्या होगा कि ये बहुत अच्छी तरह से सेट हो जाएगा। आप जब पुल करके फिक्स करते हो यानी कि स्प्रेड करते हो तो ध्यान दो कि आप पिछले वाले जो वेव है उसके साथ में उसको सेट कर दो। कंपलसरी नहीं है, अगर आप थोड़ा सा Hollywood wave type of look देना चाहते हो तो आप वैसे सेट करो, वरना आप डायरेक्टली भी छोड़ दोगे तो भी ये बहुत सुंदर लगता है। ज़रूर ट्राई करना ये हेयर स्टाइल। एंड तक देखो कि मैंने कैसे टॉप सेक्शन तक बनाया है। बहुत ही ईजी हेयर स्टाइल है ये एंड सुंदर भी लगता है। आजकल लोग बहुत पसंद कर रहे हैं इस तरह की हेयर स्टाइल, रिसेप्शन लुक में पसंद करते हैं, कॉकटेल पार्टीज़ में पसंद करते हैं। मैंने हाई पोनी टेल की है, आप चा, चार पोनी टेल के साथ में आप चाहो तो सिंगल पोनी टेल बना लो, लो पोनी, एंड इसी तरह से आप क्रिएट कर सकते हो हेयर स्टाइल। बहुत प्यारा लगता है ये। सी फर्दर ये लास्ट वाले सेक्शन में मैंने कैसे किया है, स्प्रेड कर रही हूँ। Centre and right and left side top part में बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि उसी से आपका टोटल लुक आएगा। एंड uh, आपने देखा ही होगा कि मैंने फ्रंट में थोड़ा सा जो मोहॉक सेक्शन लिया था, यानी कि टॉप का सेक्शन है, उसमें मैंने खजूर चोटी बना ली थी पहले और टॉप के पोनीटेल के साथ उसको अटैच कर लिया था ताकि थोड़ा सा फ्रंट में भी एनहेंस हो जाए, थोड़ा सा बाउंस आ जाए। और साइड्स में मैंने थोड़े से हेयर छोड़े थे कर्ल्स टेंपल एरिया में एंड कर्ल कर लिया उनको। मिनिमम एक्सेसरीज़ के साथ हमने मॉडल को रेडी कर दिया है। आई होप आप लोगों को अच्छा लगा होगा। देखिए मिनिमम प्रोडक्ट्स और मिनिमम एक्सेसरीज़ के साथ हमने कैसे ये हेयर स्टाइल बनाई है। अगर आप लोगों को अच्छा लगा तो ज़रूर कमेंट में बताइएगा और आप और क्या सीखना चाहते हैं वो भी कमेंट कीजिएगा। Thank you so much.